नमस्कार, Newstrack के y factor में आपका स्वागत है। बार्बी डॉल की बच्चों के खिलौने में हमेशा सबसे ज़्यादा मांग रही है। हाल फिलहाल अभी एक बार्बी डॉल सिर्फ तीन सेकंड में ऑनलाइन बिक गई और उसके लिए बहुत बड़ी रकम भी मिली। यही नहीं, बार्बी डॉल की रीपैकेजिंग को भी इन दिनों बड़ा बाजार मिल रहा है और बार्बी डॉल को जितने स्वरूपों में पेश किया गया है, हर स्वरूप को खूब ठीक से बाजार मिला है। हाल फिलहाल महारानी एलिजाबेथ के स्वरूप में जो बार्बी डॉल पेश की गई थी, उस बार्बी डॉल ने भी बाजार में बड़ा धमाका किया है। ब्रिटिश रानी और बार्बी दोनों एक ग्लोबल आइकॉन है, इसलिए दोनों का कॉम्बिनेशन निश्चित रूप से ज़बरदस्त है। दुनिया भर में चर्चा का विषय बनी स्पेशल प्लैटिनम जुबली बार्बी डॉल ने ई कॉमर्स साइट ईबे पर ऐतिहासिक रिकॉर्ड बना दिया। पंचानवे पाउंड कीमत वाला बार्बी डॉल का स्टॉक ईबे पर मात्र तीन सेकंड में बिक गया। अब इस डॉल की रीसेल कम से कम दोगुनी कीमत में होने की उम्मीद है। दरअसल ब्रिटिश शाही परिवार से जुड़ी चीज़ों का एक बड़ा उद्योग है। ब्रिटिश शाही परिवार में इस्तेमाल किए गए बढ़िया कटलरी से लेकर टेडी बियर, तौलिए से लेकर फ्रिज मैग्नेट तक सब कुछ बिकता है। जयंती समारोहों और शादियों जैसे बड़े शाही कार्यक्रमों के आसपास यह बिक्री ज़बरदस्त ढंग से बढ़ जाती है। साठ के दशक से बार्बी ने बाजार पर शासन शुरू किया और यह साबित कर दिया कि वह फैशन प्लेट से कुछ आगे है। अब एक फ्लोरेंस नाइटिंगेल, हेलेन केलर और माया एंजेलो जैसी प्रेरक महिलाओं के प्रतिरूप में भी बार्बी डॉल आ चुकी है। लेटेस्ट बार्बी गुड़िया का चेहरा महारानी एलिजाबेथ की तरह तराशा गया है। बार्बी के प्रसिद्ध गोरे बालों को एक गंभीर भूरे रंग के बालों से बदल दिया गया है। पोशाक भी शाही चित्रों में रानी द्वारा पसंद किए जाने वाले लुक की तरह बनाई गई है। इस पोशाक में छोटे मेडल के साथ एक नीले रंग के रिबन के साथ एक हाथी दांत के रंग वाला गाउन है। शाही प्रभाव बार्बी के एक प्रीमियम बॉक्स द्वारा पूरा किया गया है, जो बकिंघम पैलेस में सिंहासन कक्ष से प्रेरित है। बार्बी डॉल बनाने वाली कंपनी मेटल ने पुष्टि की है कि सीमित संस्करण वाली गुड़िया यूके में बिक गई थी, लेकिन संकेत दिया है कि अगले महीने के समारोहों से पहले इसे पुनः जारी किया जा सकता है। ईबे पर इस खास बार्बी गुड़िया की दर्जनों रीसेलर लिस्टिंग की गई है। रीसेलर बढ़िया और ओरिजिनल पैकेजिंग में डिलीवरी का वादा कर रहे हैं, लेकिन इन बार्बी की डिमांड इतनी अधिक है कि क्षतिग्रस्त पैकेजिंग वाले आइटम भी सैकड़ों पाउंड में बिक रहे हैं। ऐसे एक रिटेलर ने बार्बी गुड़िया के क्षतिग्रस्त बॉक्स की कीमत नौ सौ निन्यानवे पाउंड लगाई है। महारानी जैसी बार्बी उन सैकड़ों प्लेटिनम जुबली मर्चेंडाइज और ब्रांडिंग में से एक है जो हाल के महीनों में उपलब्ध हो गई है। बार्बी के एक प्रवक्ता ने स्मारक गुड़िया के बारे में कहा, उन्नीस सौ उनसठ से बार्बी ब्रांड का उद्देश्य हर लड़की में असीम क्षमता को प्रेरित करना और उन्हें याद दिलाना है कि वे कुछ भी हो सकते हैं।
यह संदेश आज की तुलना में अधिक प्रासंगिक कभी नहीं रहा। महारानी की प्लेटिनम जयंती को चार दिवसीय बैंक अवकाश सप्ताहांत के रूप में चिन्हित किया जाएगा, जो दो से पाँच जून के बीच में ब्रिटेन में मनाया जाएगा। इसके लिए राष्ट्रीय स्तर पर समारोह भी आयोजित किए जाएंगे। बार्बी डॉल पहली बार मार्च उन्नीस सौ उनसठ में बाजार में आई। अब यह 175 से अधिक लुक्स या शैलियों में आती है, जिसमें विभिन्न प्रकार के शरीर, त्वचा की टोन, हेयर स्टाइल और बनावट अक्षमताएं शामिल हैं। बार्बी के नए फैशनिस्टा संग्रह में अन्य गुड़ियों में विटिलिगो के साथ एक केन गुड़िया भी शामिल है, एक ऐसी स्थिति जिसमें त्वचा अपने वर्णक कोशिकाओं को खो देती है, जिससे यह धब्बेदार दिखाई देती है। इस सीरीज में कृत्रिम पैर वाली गुड़िया, व्हीलचेयर का उपयोग करने वाली एक बार्बी और मूल केन गुड़िया की तुलना में कम मांसपेशियों वाली पुरुष गुड़िया भी शामिल है। अब लेटेस्ट गुड़िया हियरिंग एड पहने हुए रूप में है। इसका मकसद यह है कि किसी अक्षमता वाले बच्चे को यह लगना चाहिए कि उसके जैसे और बच्चे हैं, और बार्बी एक तरह से सभी बच्चों को सम्मानजनक स्थिति देती है। बार्बी उन्नीस सौ उनसठ से लेकर आज तक सिर्फ इसलिए बच्चों में आकर्षण का केंद्र बनी हुई है क्योंकि बार्बी को बनाने वाली कंपनी बार-बार उसे नए ढंग से पेश करती है, उस पर नए रिसर्च करती है, नए-नए लुक देती है और जितने तरह के महत्वपूर्ण लोग दुनिया में हैं उन पर भी बार्बी बनाने वालों ने अलग-अलग डिज़ाइन में अलग-अलग समय पर बार्बी गुड़िया उतारी है। इस बार इतना ही, अगली बार फिर मिलेंगे किसी नए सवाल पर नए ढंग से बात करने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।